जय हिंद दोस्तों। जैसा कि हमारे कई स्टूडेंट की मांग थी कि सर पुलिस एक्ट पर वीडियो प्रोवाइड कराइए, क्योंकि यूपी एपीओ की वैकेंसी 2021 दिसंबर के अंत तक आने वाली थी, लेकिन हमारे विभागीय सूत्रों के मुताबिक 2022 में या तो जनवरी या तो फरवरी के लास्ट तक एपीओ यूपी की वैकेंसी आने की अति संभावना है। इसी को मद्देनज़र रखते हुए हम यूपी पुलिस अधिनियम 1861 की शुरुआत कर रहे हैं। अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं और हमारे कई स्टूडेंट की मांग भी थी कि सर यूपी एपीओ का नया बैच प्रारंभ करें और हम लोगों को वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराएँ। तो आइए हम इसमें अपने नोट्स के माध्यम से और बेयर एक्ट के माध्यम से डिस्क्राइब करेंगे। बेयर एक्ट को पहले पढ़ेंगे, उसके बाद उसको तोड़ तोड़ के एक एक सेंटेंस आपको बताएँगे और प्लस अपना नोट्स जो हमने खुद का नोट्स बनाया है उसको भी आपको प्रोवाइड कराने का प्रयास करेंगे। आइए पहले हम बेयर एक्ट के माध्यम से देखते हैं। पहले इसकी जनरली बातें जान लिया जाए। यह जो पुलिस अधिनियम है यह 1861 में बना था। अगर इसका क्रमांक संख्या पूछा जाए तो जो इसका क्रमांक संख्या है वह क्रमांक संख्या पाँच है। इसका पुलिस अधिनियम की जो क्रमांक संख्या है वह पाँच है। और यह इन्फोर्समेंट की अगर बात पूछी जाए तो पुलिस अधिनियम अट्ठारह सौ इकसठ, बाईस मार्च अठारह सौ इकसठ को इन्फोर्समेंट हुआ था। अब इसकी preamble की बात की जाए, क्योंकि अधिकतर हम लोग preamble पर ध्यान नहीं देते हैं और preamble से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जैसा कि हम बेयर एक्ट से पहले preamble को रीड करते हैं, preamble में लिखा गया है, चूँकि पुलिस को पुनर्गठित करना और अपराधों को निवारित करने तथा उनका पता लगाने के लिए उसे और अधिक दक्ष उपकरण बनाना समीचीन है, अतः निम्नलिखित रूप में यह अधिनियमित किया जाता है। अब preamble में तो यह लिख दिया गया, लेकिन इससे स्पष्ट रूप से पता नहीं चलता है कि पुलिस अधिनियम जो अठारह सौ इकसठ बनाया गया, इसका मोटो क्या है, इसका ऑब्जेक्ट क्या है, इसका उद्देश्य क्या है। तो हम जब इसके preamble को तोड़ते हैं तो इसके preamble को तोड़ने पर हमें चार भाग प्राप्त होते हैं। जैसा कि पहला आपको यहाँ पे वीडियो में दिखाई दे रहा होगा, पहला इसका जो एम है वह है पुलिस को पुनर्गठित करना, अर्थात पुलिस को एकत्र करके उनको एक बल प्रदान करना, उसको संगठित करना। दूसरा है इसका जो एम है अपराधों का निवारण करना, अर्थात जो पुलिस बल का गठन किया जाएगा वह अपराध को रोकने के लिए किया जाएगा। और जो थर्ड मोटो है इसका पुलिस अधिनियम अठारह सौ इकसठ का, वह है अपराधों का पता लगाना, अर्थात पुलिस का यह काम रहेगा कि वह अपराधों का पता लगाए। जब अपराधों का पता लगाएगी तभी उस अपराध का निवारण हो सकेगा। और जो इसका चौथा मोटो है पुलिस अधिनियम अठारह सौ इकसठ यूपी, इसका मोटो है पुलिस को अधिक दक्ष उपकरण बनाना। इसका तात्पर्य है कि पुलिस को साजो सज्जा से संग्रहित सुसज्जित करना, अर्थात रिवाल्वर जैसे आधुनिक तकनीकियों से लैस करना, जिसकी उपयोगिता होने पर पुलिस अधिकारी अपने अस्त्र शस्त्र का अच्छे तरह से उपयोग कर सकें। यह था पुलिस अधिनियम का ऑब्जेक्ट। अब क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं यह भी हम आपको अपनी इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि क्वेश्चन एग्जाम में कैसे पूछे गए हैं और कैसे पूछे जाने की संभावना है। जैसे ऑब्जेक्ट से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे आपसे क्वेश्चन ये पूछ लिया कि पुलिस अधिनियम 1861 का ऑब्जेक्ट क्या है, उद्देश्य क्या है। आपको दे दिया पुलिस को पुनर्गठित करना ऑप्शन ए, बी दे दिया अपराधों का निवारण करना, सी दे दिया अपराधों का पता लगाना, डी दे दिया पुलिस को अधिक अधिक दक्ष उपकरण बनाना। अगर ये चारों ऑप्शन दे रहा है, फिर डी ऑप्शन में दे दिया उपरोक्त सभी, तो आपको उपरोक्त सभी पे मारना है टिक। यदि इन तीनों ऑप्शन को दे रहा है, उसके बाद एक चौथा ऑप्शन दे दे रहा है, कोई अन्य ऑप्शन दे दे रहा है कि पुलिस जो है अन्वेषण करेगी, अन्वेषण तो वैसे पुलिस करती है, जैसे दे दिया कि पुलिस जो है जांच करेगी, तो जांच करना पुलिस का कार्य नहीं है। आप यदि पूछ लिया कि इसमें कौन सा उद्देश्य पुलिस अधिनियम का नहीं है, तो उसमें दे दिया कि अपराधों की जांच करना, तो अपराधों की जांच करना पुलिस अधिनियम का ऑब्जेक्ट नहीं है, तो आपको ऑप्शन नंबर डी पे क्लिक करना होगा, डी पे आपको गोला करना होगा। इस तरह से हमने पुलिस अधिनियम का उद्देश्य बताया। अब पुलिस अधिनियम के निर्वचन खंड की अब यदि हम बात करें तो निर्वचन खंड का तात्पर्य परिभाषा से होता है। निर्वचन खंड का तात्पर्य किससे होता है फ्रेंड्स? निर्वचन खंड का तात्पर्य परिभाषा से होता है। तो निर्वचन खंड जैसा कि यदि यदि क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं, क्वेश्चन पूछा कैसे जाएगा, क्वेश्चन इस प्रकार से बनाकर पूछा जा सकता है कि यूपी पुलिस अधिनियम 1861 में कौन सी धारा परिभाषा को या निर्वचन खंड को बताती है? धारा एक, धारा दो, धारा तीन, धारा चार।
हेलो
तो वहाँ पे आपका उत्तर होगा धारा एक, यूपी पुलिस अधिनियम 1861 की धारा एक निर्वचन खंड या परिभाषा को बताती है।
हेलो हेलो हाँ भैया
अब पहली परिभाषा दी गई है जिले का मजिस्ट्रेट।
रूमे पे है
अब जिले के मजिस्ट्रेट को हम डिफाइन करेंगे, जिले का मजिस्ट्रेट कहते किसे हैं?
रूमे पे रूमे पे
तो देखिए, जिले के मजिस्ट्रेट से तात्पर्य यह होता है कि जिले का मजिस्ट्रेट वह मुख्य अधिकारी अभिप्रेत है, क्योंकि जिले का मजिस्ट्रेट जो डीएम होता है उसे जिले का मजिस्ट्रेट कहते हैं।
हम्म
लेकिन हम पुलिस अधिनियम की भाषा में या लीगल भाषा में जिले के मजिस्ट्रेट की डिफिनीशन जानेंगे।
कब हाँ हाँ
जिले का मजिस्ट्रेट से वह मुख्य अधिकारी अभिप्रेत है जिस पर जिलों के कार्यपालकी प्रशासन का भार है और जो मजिस्ट्रेट की शक्तियों का प्रयोग करता है, चाहे ऐसे कार्यपालकी प्रशासन से भारित मुख्य अधिकारी किसी भी नाम से ज्ञात हो।
बिल एटाम काओ भाई बैटर की डिवाइस
अर्थात इसका कहने का तात्पर्य यह है डिफिनीशन का कि ऐसा कोई भी अधिकारी जो जिले का मुख्य अधिकारी के रूप में अभिप्रेत है और वह जिले में कार्यपालकीय प्रशासन यानी जो प्रशासनिक कार्य है, एडमिनिस्ट्रेटिव कार्य है, उसको करता है या करने की शक्ति धारित करता है, वह जो है जिले का मजिस्ट्रेट कहा जाएगा।
डिवाइस मतलब बात करे लड़कियन से ले जाए वाले पहले। हम्म।
जिले का मजिस्ट्रेट कहा जाएगा, इसका तात्पर्य यह नहीं है कि डीएम को ही जिले का मजिस्ट्रेट कहा जाएगा। यदि डीएम अनुपस्थित है तो उनकी अनुपस्थिति में यदि एसडीएम या अन्य किसी व्यक्ति को डीएम की शक्तियाँ अंतरित कर दी जाती हैं तो वह भी जिले का मजिस्ट्रेट कहा जाएगा। और हम ये देखेंगे कि मजिस्ट्रेट की नियुक्ति के बारे में प्रावधान कहाँ किया गया है, क्योंकि हम इसको कोरिलेट भी करते चलेंगे कि जो सेंटेंस आएगा या जो डिफिनीशन आएगी उसको कहाँ कहाँ बताया गया है, उसको हम एक स्थान पे यहाँ पे आपको डिस्क्राइब भी करते चलेंगे। यदि आप चाहें तो इसका शॉर्ट नोट बना सकते हैं। वैसे हमने जो अपना सेल्फ का नोट्स बनाया हुआ है यह आप लोगों के लिए पेड के माध्यम से अवेलेबल हो सकता है यदि आप चाहें तो। देखिए, जैसे जिले के मजिस्ट्रेट की नियुक्ति के बारे में जो प्रोविज़न किया गया है वह सीआरपीसी की धारा 20 में किया गया है, जिसमें यह वर्णित है कि राज्य सरकार कार्यपालकी मजिस्ट्रेटों में से किसी एक को जिला मजिस्ट्रेट नियुक्त करेगी। यहाँ से जो सीआरपीसी अंडर सेक्शन 20 है वहाँ से एक बात यह स्पष्ट हो जाती है कि जो जिले का मजिस्ट्रेट नियुक्त किया जाएगा वह स्टेट गवर्नमेंट नियुक्त करेगी। यदि ये क्वेश्चन पूछता है कि जिले के मजिस्ट्रेट की नियुक्ति कौन करता है तो आपको वहाँ पे आंसर क्लिक करना होगा या आंसर लगाना होगा, राज्य सरकार जिले के मजिस्ट्रेट की नियुक्ति करती है। और किसको करेगी तो किसी कार्यपालकी मजिस्ट्रेट को ही करेगी, यानी न्यायिक मजिस्ट्रेट को जिला मजिस्ट्रेट नियुक्त नहीं किया जाएगा। ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। उसके बाद आगे देखते हैं, जिले में सर्वत्र पुलिस प्रशासन पर साधारण नियंत्रण जिले के मजिस्ट्रेट डीएम का होता है। जब यह भू राजस्व के मामले देखता है तब इसे कलेक्टर कहा जाता है। व्यक्ति एक ही होता है, जब वह प्रशासनिक मामलों को देखता है तो उसे जिले का मजिस्ट्रेट कहा जाता है। अर्थात जो डीएम होता है, डीएम एक ही व्यक्ति होता है, लेकिन उसके कार्यों के आधार पर उसके अनेक नाम हैं। जैसे जब वह प्रशासनिक कार्य करता है तो उसे जिला मजिस्ट्रेट कहते हैं, जब भू राजस्व से संबंधित काम करता है तो उसे कलेक्टर कहते हैं, और इसी तरह से जब वह प्रशासनिक मामलों को देखता है तब उसे क्या कहा जाता है, उसे जिला का मजिस्ट्रेट कहा जाता है। इस प्रकार जिले के मजिस्ट्रेट जिले के सभी विभागों में समन्वय बनाए रखने का जब कार्य करता है तो उसे जिला समन्वय अधिकारी कहा जाता है। फ्रेंड्स, आज हम अपने वीडियो में सिर्फ पुलिस अधिनियम के उद्देश्य पर बात किए हैं और निर्वाचन खंड, जैसा कि हमने निर्वाचन खंड यानी परिभाषा को हमने केवल जिले के मजिस्ट्रेट की परिभाषा को अपने इस वीडियो में बताया है, और आगे आने वाले वीडियो में हम एक एक करके पुलिस अधिनियम के सारे वीडियो आप तक पहुंचाने का भरसक प्रयास करेंगे।
जिसमें कि हमने को रिलेट भी किया, कौन से क्वेश्चन किस प्रकार से बनते हैं उसको भी हमने आपको बताने का भरसक प्रयास किया। तो इसी तरह से हम आगे और वीडियो आप तक पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर अवगत कराएं। Thanks for watching friends.